हेलो दोस्तों, आप सबका इस वीडियो में स्वागत है। आज हम Sweden के ऊपर टेन ऐसे अमेजिंग Facts जानने वाले हैं जिनको सुनकर आप चौंक जाने वाले हो। So let's begin. Sweden में उनका टू थर्ड एरिया forest से कवर है। अगर हम इंडिया में कंपेयर करें तो इंडिया का 25 परसेंट से भी कम एरिया forest के अंदर आता है, पर Sweden के अंदर टू थर्ड एरिया उनका forest कवर है। तो आप समझ सकते हो क्या Sweden के जो लोग हैं वो environment के ऊपर कितना ध्यान देते हैं। दोस्तों, क्या आपको पता है North Korea का Sweden से 2.7 बिलियन स्वीडिश क्रोनार का लोन है, मतलब 300 मिलियन डॉलर्स, जिसको अगर हम इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करें तो नियरली 2350 50 करोड़ का लोन है North Korea का। ये इसीलिए है क्योंकि उन्होंने North Korea के किंग ने 1974 में Sweden से 1000 Volvo Cars को इंपोर्ट किया था, जिन पर उन्होंने वो अमाउंट पे नहीं किया। तो वो अमाउंट इन्फ्लेशन और इंटरेस्ट को अगर हम ऐड करें तो वो अब भी दो हज़ार पाँच सात तीन सौ पचास दो हज़ार तीन सौ पचास करोड़ होता है। Sweden Europe का फिफ्थ लार्जेस्ट country है, पर उनकी पॉपुलेशन बहुत कम है। वो अब उनकी पॉपुलेशन डेंसिटी Europe में सेकंड लोएस्ट है। Sweden में एक किलोमीटर स्क्वायर में सिर्फ 25 लोग रहते हैं, पर उनका एरिया है वो बहुत बड़ा है। Sweden के जो लोग हैं वो 124 countries में बिना वीज़ा के ट्रैवल कर सकते हैं, इसीलिए उनका जो वीज़ा है वो पूरे दुनिया में सिक्स्थ स्ट्रॉन्गेस्ट वीज़ा है। ये इसलिए है क्योंकि बहुत सारे countries स्वीडिश लोगों को बिना वीज़ा के बिना वीज़ा से भी अराइव करने की उनको परमिशन देते हैं। ये इसीलिए है क्योंकि जो स्वीडिश लोग रहते हैं उनका क्राइम बहुत कम रहता है और जब भी वो कोई country में आते हैं तो ऐसी कोई परेशानी वो क्रिएट नहीं कर सकते हैं। इसलिए स्वीडिश लोगों को बहुत बार बिना वीज़ा के आने में परमिशन रहती है।
दोस्तों, ये जो अगला फैक्ट है ये बच्चों को बहुत पसंद आने वाला है। क्या आपको पता था Sweden में चिल्ड्रन को स्मैकिंग और बीटिंग नहीं कर सकते, उनको फ्लॉग भी नहीं कर सकते, मतलब बच्चों को वहाँ पे नहीं मार सकते हैं, क्योंकि ये वहाँ पे ये एक क्राइम जैसा रहता है। और इसलिए वहाँ पे Sweden ऐसा फर्स्ट country बना है पूरे वर्ल्ड में जो जिन्होंने बच्चों को फ्लॉग और स्मैक करने में बैन किया है। दोस्तों, अगर आप Sweden में जाने का सोच रहे हो तो आपको वहाँ पे खाने पीने की चिंता नहीं करनी चाहिए, क्योंकि Sweden में पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा MacDonald's पर किलोमीटर स्क्वायर की डेंसिटी है। Sweden में अ, अ, सब पूरे वर्ल्ड में जो भी MacDonald's की डेंसिटी रहती है पर किलोमीटर स्क्वायर में सबसे ज़्यादा वो Sweden में है। मतलब वहाँ पे डेफिनेटली आपको फूड की शॉर्टेज नहीं होने वाली है। दोस्तों, ये जो फैक्ट है ये बहुत अजीब है। क्या आपको पता था Sweden जो उनके नेबरिंग countries है उनसे वो वेस्ट को इम्पोर्ट करता है। हम बहुत बार सुनते हैं क्या ये country इस country से ये इम्पोर्ट करती है, कुछ मशीन्स इम्पोर्ट हो गई या कुछ फूड या कुछ भी ऐसा इम्पोर्ट। पर क्या आपको पता था क्या Sweden वेस्ट को इम्पोर्ट करता है? क्योंकि Sweden रिसाइकलिंग में इतना अच्छा है कि वो जो बाकी के countries है उनसे वेस्ट को इम्पोर्ट करके रिसाइकल कर देता है और बहुत पैसा कमाता है। Sweden उनके country का 99% जो वेस्ट है, कूड़ा कचरा रहता है, उसको वो रिसाइकल कर देते हैं और इससे उनको जो बाय प्रोडक्ट्स मिलते हैं उनको इनसे बहुत प्रॉफिट होता है। दोस्तों, ये जो फैक्ट है ये बहुत फनी है। क्या आपको पता था Sweden में एक किंग थे जिनका नाम एरिक द थर्टीन्थ था। इनको आ, इनकी जो राज गद्दी थी, इनका जो क्राउन था, इससे इनको निकाला था और ये निकल के ये पायरेट बने थे और इन्होंने नियरली टेन साल तक बाल्टिक सी में पायरेसी की थी। मतलब एक किंग पायरेट बना। दोस्तों, Sweden एक बहुत इनोवेटिव country है। इसमें हर इसमें जो patents है वो पर कैपिटा पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा है। pacemaker, डायनामाइट, ये ऐसी चीज़ें Sweden में ही बनी थी। मतलब Sweden बहुत एक इनोवेटिव country है और यहाँ से हर साल बहुत अच्छे साइंटिस्ट निकलते हैं और इस country में बहुत सारी innovation होती है।
दोस्तों, अगर आपको environment के लिए सिंपैथी है तो ये फैक्ट देख के आपको आपकी जो रिस्पेक्ट है Sweden के लिए वो और बढ़ने वाली है। फैक्ट ये है कि Sweden में 50 परसेंट से ज़्यादा जो उनकी energy है वो रिन्यूएबल सोर्सेज से प्रोड्यूस होती है। मतलब Sweden की 50 परसेंट से ज़्यादा जो energy रिक्वायरमेंट है वो hydro power, wind turbine, solar energy या ऐसे जो क्लीन सोर्स रहते हैं energy के, इनसे प्रोड्यूस होती है। और Sweden में टोटल 95,700 lakes है। मतलब Sweden environment के लिए इतना कॉन्शियस है और वो environment के लिए environment को बचाने के लिए बहुत कोशिश करते हैं। तो Sweden को हम आ, हमें थैंक्स बोलना चाहिए क्योंकि उन्होंने जो उनका environment है वो बहुत अच्छे से प्रिजर्व किया है। तो दोस्तों, हमारे ये टेन facts ख़त्म होते हैं। अगर आपको इस वीडियो से नॉलेज मिला होगा, आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो इसको लाइक करें, सबके साथ शेयर करें और नॉलेज को स्प्रेड कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए, क्योंकि इससे आपको हमारे चैनल की सबसे सारी अपडेट्स मिलती रहेगी। Thank you.